हेलो दोस्तों, welcome to our YouTube channel. और हम पढ़ रहे हैं reasoning में series का पार्ट, और series में कल मैंने आपको पढ़ाया था पहला पार्ट, और पहले पार्ट में हमने स्टार्ट किया था जोड़ बाकी गुणा भाग का बेसिक, और उसी क्लास को आगे बढ़ाते हुए आज मैं आपको पढ़ा रहा हूं जोड़ बाकी गुणा भाग वाला सेम पोर्शन, लेकिन उसका सेकंड वीडियो। अगर आपने कल की वीडियो नहीं देखी हो तो कल की वीडियो जरूर देख लेना, क्योंकि कल की वीडियो में मैंने आपको सिखाया था कि एक्चुअल में series में कैसे देखना होता है। ठीक है, तो कल की वीडियो के लिए यहां पर आई बटन ऊपर आ रहा है, आई बटन पे क्लिक करना और वीडियो पूरी देख लेना। ठीक है दोस्तों, तो चलो शुरू करते हैं आज की क्लास। तो दोस्तों आपके सामने जो सवाल दिख रहा है, ये सवाल आपके आप में से ही, मतलब हमारे यूट्यूब जो सब्सक्राइबर है उन्हीं में से ही किसी ने मुझे भेजा है कि सर ये सवाल सॉल्व कराना। तो ये सवाल जो है ये सॉल्व करूंगा मैं लास्ट में, ठीक है, क्योंकि पहले जो है मैंने ऑलरेडी जो सवाल लिखे हुए पहले मैं वो सॉल्व कराता हूं और इसको हम पढ़ेंगे लास्ट में। और आपके भी अगर ऐसे कोई सवाल हो जो आपको नहीं आ रहे हो या आपको पता करना हो कैसे करते हैं, तो वो आप मुझे जरूर भेज देना, मैं आपके सॉल्यूशन जो है वो वीडियो में बता दूंगा। ठीक है दोस्तों, शायद माया नाम के सब्सक्राइबर ने ये भेजा था, तो इस सवाल को करेंगे हम लास्ट में। बढ़ते आगे। तो series के अंदर सवाल जब भी आए आपको क्या करना है, सबसे पहले ये देखना है कि कोई अचानक नंबर बढ़ गया है क्या। अगर कभी भी किसी series में अचानक कोई नंबर बढ़ जाए तो समझ जाना कि वहां पर मल्टीप्लाई हुआ होगा। ठीक है, अगर नंबर नॉर्मल चल रहा है it means ये है कि यहां पर प्लस माइनस का काम होगा। दूसरा है कि अगर कोई नंबर छोटा हो जाता है, मतलब कम हो जाता है, तो नंबर अगर डिक्रीज हो जाता है, इसका मतलब दो चीजें होती है, या तो वहां पर माइनस हो रहा होगा या फिर वहां डिवाइड हो रहा होगा। तो हर सवाल में आपको बेसिक बताते हुए चलता हूं मैं। तो यहां पर देखो शुरू करते हैं। सबसे पहले लिखा है 0.5, 0.55, 0.65 और 0.8। अगर कभी पॉइंट वाला कोई भी ऐसा सवाल आए तो आपको क्या हिंट है वो ध्यान रखना। आपको ये देखना है कि पॉइंट के बाद डिजिट कितने हैं, यहां दो डिजिट है, यहां एक है, फिर यहां दो है, यहां वापस एक है। अगर पॉइंट के बाद डिजिट सेम नहीं हो तो उसको रुक जाओ। अगर आपको समझ में आता है तो डायरेक्ट करो, नहीं आता है तो आप रुक जाओ। आप क्या करो, पॉइंट के बाद सब जगह टू टू डिजिट करो। जैसे यहां दो है तो इधर भी दो डिजिट करो। अब दो डिजिट के लिए हमारे पास डिजिट नंबर कहां से लाएंगे, तो अगर कोई बाद वाला नंबर नहीं हो तो वहां पर जीरो डाल दो। इससे आपको पता चल जाएगा series है क्या है। तो एक्चुअल में पॉइंट पांच नहीं है, वो पॉइंट पचास है। जैसे ये है तो पॉइंट फाइव फाइव, अब इस पर कोई दिक्कत नहीं, इसको है जैसे रखो। फिर देखा जाए तो कितना है पॉइंट सिक्सटी फाइव, ये सिक्सटी फाइव हो गया। फिर यहां पर कितना लेंगे तो यहां पर एक है तो एक और बढ़ा दो, मतलब ये एट्टी कर दो ऐसे। और अब है नेक्स्ट नंबर कि नेक्स्ट नंबर हमारा क्या आएगा, आया समझ में। तो अब सवाल में करना क्या रहा देखिए। अब अब यहां पर आपको पॉइंट नहीं पढ़ोगे तो भी चलेगा, अब पॉइंट को हटा दो, यूं समझोगे नहीं है तो भी चलेगा। ये हो गया पचास, फिर ये पचपन, फिर यहां सिक्सटी फाइव, then eighty, ये हो गया। अब आप यहां से यहां देखो तो सिक्स, यहां से फिफ्टी से फिफ्टी फाइव मतलब पांच बढ़ गया है। देन यहाँ 55 से 65 10 यहाँ बढ़ गया है, 65 से 80 15 यहाँ बढ़ गया है। और यहाँ से यहाँ अगर जाएंगे तो आप सब समझ सकते हो तो क्या होगा, ये पांच है, फिर 10 है, फिर 15 है, और फिर यहाँ पर कितना आएगा, 20 आएगा। तो इसका मतलब है यहां पर 20 ऐड करेंगे। अब सोचो 80 तो हमारे पास पहले से है, 20 और ऐड करेंगे तो 80 में 20 ऐड किया तो कितना हो गया 100 100।
और हमारा फाइनल आंसर क्या होगा, तो फाइनल आंसर के लिए हम क्या करेंगे, अब लगाएंगे वापस पॉइंट फाइनल आंसर के लिए कि लास्ट दो डिजिट से पहले पॉइंट है, दो डिजिट से पहले पॉइंट है, तो लास्ट में दो अंक गिनो और उसके पहले लगा दो पॉइंट, 1.00, और 1.00 का मतलब हो गया 1। तो इस series का आंसर कितना है, 1 है। तो इस तरह से एक एक पॉइंट को क्लियर कराते हुए आपको मैं पूरा टॉपिक जो है वो सॉल्व कराऊंगा और सारे सवाल, इवन ssc वाले सवाल हो या आईबीपीएस वाले सवाल हो, हर तरह के सवाल लेकर आपको सॉल्व कराता जाऊंगा। तो कंटिन्यू वीडियो पूरा देखना। चलो नेक्स्ट नंबर है, अब है 4 4 6 12 30। ये जो लिखा है इससे पहले एक छोटा सा नंबर मैं वापस डाल देता हूं जो आपने शायद कल पढ़ा है। तो देखो क्या है, 4 4 8, फिर यहां पर 32 और नेक्स्ट नंबर फाइंड करना था, मैं भी आपने कल पढ़ा हो, ठीक है। अब देखो 4 4 8 32, अगर ये नंबर है तो इसको सॉल्व कैसे करते हैं, तो आपको मैंने ये बताया था कि अगर सेम नंबर आ जाए कभी, तो ये पढ़ाया था, अब याद आ गया कंफर्म मुझे, तो इस सेम नंबर कभी भी आ जाए तो याद ना, मैंने बोला था 90% सवाल में सेम नंबर होने पर मल्टीप्लाई होता है 1 का, ठीक है। तो यहां से कर देते हैं मल्टीप्लाई 1 का। फिर है 4 से 8, अब 4 से 8 जाने पर मल्टीप्लाई करेंगे किसका, 2 का, और फिर 8 से 32 में तो मल्टीप्लाई करेंगे इसमें 4 का। ये हो गया मल्टीप्लाई, क्योंकि अब पता कैसे चल रहा मल्टीप्लाई है, तो आपको मैंने अभी थोड़ी देर पहले क्या बोला था कि अगर कभी कोई नंबर अचानक से बढ़ जाता है तो वहां पर मल्टीप्लाई यूज होता है। तो 4 4 8 सब कुछ ठीक था, लेकिन 8 से 32 अचानक नंबर बढ़ गया है, और जब भी अचानक नंबर बढ़ जाए तो आप सरप्राइज अगर हो जाते हो अचानक कैसे बढ़ गया, समझ जाना वहां पर मल्टीप्लाई यूज हुआ है। और series में यह भी जरूरी नहीं है कि यहीं से स्टार्ट करना हो, यह जरूरी नहीं है। आपको लगे यहां मल्टीप्लाई हो रहा है उसको लिखो, फिर बैक साइड में आओ यहां चेक करो, अगर यहां मल्टीप्लाई हो रहा है तो यहां लिखो, और फिर रिवर्स में ऐसे आगे आ जाओ। आई बात समझ में? अब क्या करना है देखो, अगर 1 है फिर 2 है या 4 है और फिर नेक्स्ट किसका मल्टीप्लाई होगा, तो आप यहां से रिलेशन चेक करो, एक के बाद क्या आया, 2 आया, 2 के बाद क्या आ रहा है, 4 आ रहा है, एक का डबल 2, 2 का डबल क्या है 4, और 4 का डबल क्या होगा 8। तो यहां पर 8 का मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो यहां 8 का मल्टीप्लाई करो, चलो 8 से मल्टीप्लाई कर दिए, कितना हो गया 256 हो गया। क्लियर? तो इसका आंसर कितना हुआ 256। अब देखो मजेदार चीज तो अब है, आपने ये सवाल सॉल्व किया, उसके बाद आपने आंसर चेक किया, जब आंसर में गए तो पता चला 256 ऑप्शन में नहीं है, मतलब सब कुछ सही किया है और उसके बाद ऑप्शन में 256 नहीं है, और वो ऑप्शन भी नहीं है, कौन सा, नन ऑफ द अबव, मतलब इनमें से कोई नहीं, वो भी नहीं है, और ये 256 भी नहीं है। तो क्या हमने series गलत कर दी है या इसका आंसर कोई और भी है? तो कभी भी आंसर नहीं हो ना तो इसका मतलब अपने आप पर यह मत लिया करो कि हमने series गलत कर दी, ऐसा जरूरी नहीं है। एक ही series के आंसर कितने हो सकते हैं ये मैंने आपको कल की वीडियो में पढ़ाया था। तो देखो अब क्या हो सकता है, अगर 1 से 2 डबल हो रहा है, 2 से 4 डबल हो रहा है, तो 4 से डबल तो 8 ही लेंगे। लेकिन अगर आंसर नहीं है, इसका मतलब हुआ कि यहां फिर 1 का डबल 2 और 2 का डबल 4 वाला लॉजिक फिर नहीं लगा रखा है, तो फिर क्या हो सकता है? तो देखो यहां पर 1 से 2 में 1 का अंतर है, ठीक है। अब हम डिफरेंस लेके चल रहे हैं क्योंकि पहले डबल वाला ले लिया। अब आते हैं 2 से 4, 2 से 4 में 2 का अंतर है, तो यहाँ पहले एक का अंतर आ रहा है, फिर दो का अंतर आ रहा है, और अगर दो के अंतर के हिसाब से चलें तो देन फिर यहाँ से हम तीन का अंतर लेंगे, और अगर तीन का अंतर लेते हैं तो चार और तीन कितना हुआ, सात हुआ, तो यहाँ पर सात आएगा, तो मल्टीप्लाई का सेवन भी कर सकते हैं। तो इसका मतलब इसको सेवन से मल्टीप्लाई करो तो ये हो जाएगा टू टू फोर। इसका एक आंसर टू टू फोर भी हो सकता है और इसका एक आंसर टू फिफ्टी सिक्स भी हो सकता है। लेकिन अगर अब आते हैं और अगले पॉइंट पे, अभी तो रुको वो वाला पॉइंट पे कि अगर दोनों ही एग्जाम में आ गए तो क्या करेंगे। तो हर चीज को समझते हुए चलना। अगर टू टू फोर और टू फिफ्टी सिक्स दोनों ही ऑप्शन में आ जाते हैं तो पहली प्रायोरिटी मिलेगी मल्टीप्लाई को, मतलब डबल डबल वाले को। तो डबल वाले को प्रायोरिटी पहले, मल्टीप्लाई पहले, देन प्लस माइनस। तो इसका मतलब है टू फिफ्टी सिक्स सही आंसर होगा अगर दोनों एक साथ आ जाए तो, और अगर दोनों में से कोई एक आए तो सही है। ठीक है, यहां तो हो गया ये वाला पैटर्न। अब आते हैं हमने इस सवाल पे, जो सवाल है उस पे कि यहां से चार से चार, चलो ये है सेम नंबर कि सर ने बोला था कि यहां तो एक का मल्टीप्लाई हो गया होगा, तो ये एक का मल्टीप्लाई कर दिया। अब चार से छह, चार से छह मल्टीप्लाई नहीं के बराबर ही करेंगे लोग। फिर क्या सोचेंगे कि आगे छह से बारह, हाँ यहां मल्टीप्लाई हो रहा है तो यहां मल्टीप्लाई हो सकता है। ठीक है, अब आते हैं क्या बारह से तीस मल्टीप्लाई होगा, नहीं हो रहा है। फिर तीस से आगे क्या करेंगे, तो अब आपको एक आज की क्लास में नई चीज सिखा रहा हूं, और वो नया क्या है चलिए शुरू करते हैं। तो नया क्या है उसके लिए देखो, तो दोस्तों देखो दो से तीन, दो से तीन कभी आए तो क्या हम यहां पर प्लस तो करते ही हैं, क्या दो से तीन मल्टीप्लाई में लिख सकते हैं क्या? तो दो से तीन जो है क्या मल्टीप्लाई में लिख सकते हैं, क्या चार से छह मल्टीप्लाई में लिख सकते हैं, क्या ऐसे नंबर को हम गुणा में भी लिख सकते हैं या नहीं लिख सकते, अब आपको वो सिखा रहा हूं। तो देखो पहले समझना क्या है, अगर ये जो नंबर है इसका सबसे पहले इसमें डिवाइड करो, भाग लगाओ, दो का भाग लगाओ, डिवाइड करो तीन में, कितनी बार गया, एक बार, तो यहां लिखो एक बार। ठीक है, उसके बाद रिमाइंडर जो है शेषफल वो क्या बचा है, सब कुछ वो मायने रखता है। दो का भाग तीन में लगाया, डिवाइड किया, कितना बच गया, एक बच गया। जो यहां पर रिमाइंडर शेषफल बच जाता है, जो यहां बच जाता है, अगर वो जो अगी ये जो संख्या आप ले रहे हो अगर ये इसका आधा हो तो समझ जाने यहां पर पॉइंट फाइव मतलब आधे का मल्टीप्लाई होगा, आधे का मल्टीप्लाई होगा। मतलब दो से तीन अगर आपको जाना है तो मल्टीप्लाई होगा 1.5 का। ये तो बहुत छोटा नंबर बता रहा हूं, आगे बड़े सवालों में बहुत काम आएगा ये, ध्यान रखना आप। जैसे देखो चार से छह बता रहा हूं, ठीक है, एक एक समझना सब समझ आ जाएगा। तो यहां से देखो चार से छह, अब चार का भाग लगाएंगे छह में, कितनी बार गया, एक बार गया, ये एक लिख दिया। अब चार का भाग लगाया छह में, भाग जाने के बाद रिमाइंडर कितना बचा है वो सब कुछ आपका डिसाइड करेगा। तो रिमाइंडर कितना बचा, शेषफल दो बचा हुआ है, और दो जो है वो चार का क्या होता है आपको ये देखना है, मतलब इस चार से उसको देखना है। तो दो जो है वो चार का क्या होता है, आधा होता है, आधा होता है, इसका मतलब हो गया आधे का मल्टीप्लाई होगा। तो यहां से आंसर आएगा 1.5 का मल्टीप्लाई।
तो अब आप वो गुणा सीख चुके हो जो बहुत सारे बच्चे नहीं जानते, मतलब पॉइंट वाले मल्टीप्लाई कैसे करते हैं वो। अब देखो जैसे नेक्स्ट नंबर में लिखता हूं, यहां से फोर है और फोर से मैं एटीन लिखता हूं। क्या चार के पहाड़े में अठारह आता है? डायरेक्ट नहीं आता है। लेकिन अगर हम किसी सवाल में फंस गए हैं और हमें वहां मल्टीप्लाई की जरूरत है तो मल्टीप्लाई अगर करना चाहते हो तो क्या कर सकते हैं क्या? तो चेक करो, चार से अठारह पे चलें तो चार का चार से गुणा करो, चार चार कितना हो गया सोलह। उसके बाद यहां पर रिमाइंडर कितना बच गया, तो सोलह के बाद रिमाइंडर बच गया दो। अगर ये नंबर पहले जिससे आप गुणा कर रहे हो, भाग लगा रहे हो, अगर उसका आधा है तो समझ जाना आधे का गुणा यहां पर होगा, तो यहां पर 4.5 आएगा। आया समझ में? अब जैसे अगर मैं नंबर लिखता हूं 12 और 12 से यहां लिख देता हूं 30, और अब आप चेक करो कि क्या यहां से आप मल्टीप्लाई होगा, तो 12 का 30 में डिवाइड करो। अब 12 का 30 में डिवाइड करो कितना टाइम होगा, 2 टाइम, तो ये 2 लिख दिया। उसके बाद देखो यहां से 12 2 टाइम कितना 24, 24 के बाद रिमाइंडर कितना आया, शेषफल कितना है, तो 24 के बाद 6 बचा हुआ है, और 6 क्या है, 12 का 12 का आधा है। अगर जो बचा हुआ है वो इसका आधा हो तो समझ जाओ आधे का गुणा और होगा, मतलब आंसर हुआ 2.5। क्लियर? अब तो, तो एक लास्ट नंबर और लिख देता हूं यहां से, जैसे 8 है, अब 8 से 44 है, क्या यहां मल्टीप्लाई होगा, तो 8 से वहां जाके डिवाइड करो उस पर। अब 8 से डिवाइड करो तो 8 फाइव जा फोर्टी, तो ये हो गया आठ पांच चालीस। अब 44 चौवालीस में से 40 हटा दो, तो चौवालीस में से 40 हटाओ तो शेषफल कितना बचेगा, शेषफल आएगा 4, और 4 जो है वो इस 8 का क्या है, आधा है, इसका मतलब यहां आधे का गुणा हो गया। क्लियर? अब देखो यहां से, चलो एक और बता देता हूं, 6। अब 6 से अगर मैं यहां लिखता हूं 28, ठीक है, 6 से 28। अब 6 से चेक करते हैं 28 होता है नहीं होता है, तो यहां से चेक करते हैं 6 का भाग, 6 का भाग लगाओ 28 पे, कितनी बार गया, 4 बार, 6 4 24, 6 4 24, 24, then 28 minus 24, तो रिमाइंडर कितना आया, तो 28 माइनस 24 रिमाइंडर कितना आया, 4 आया। और 4 जो है वो 6 का क्या आधा है, हाफ है क्या, तो 4 जो है वो 6 का हाफ नहीं है। तो ध्यान रखना, हर जगह भी ऐसे मत कर देना कि वो ना नरेश सर ने पढ़ाया था ऐसे। तो याद ना, अगर वो हाफ हो, अगर 4 6 का आधा होता तो ही आधे का मल्टीप्लाई करते, अगर नहीं है तो आधे का मल्टीप्लाई मत करना। अब तो आ गया समझ में। चलो तो अब आते हैं वापस अपने सवाल पे। तो सवाल ये था हमारा, ठीक है। अब इस सवाल में क्या है, 4 से 4 1 का गुणा हुआ, 6 से 12 2 का गुणा हुआ। अब मुझे अगर इस पूरे सवाल में गुणा करना हो, अच्छा गुणा क्यों करना पड़ रहा है ये भी समझना। अगर मैं 4 से 6 चलूं और मुझे अगर गुणा नहीं आता तो मैं प्लस का 2 समझूंगा, फिर यहां से 12 से 30 में फिर प्लस का तो 18 लिखना पड़ेगा। अब ये प्लस 2 और प्लस 18 कैसे चलाओगे, तो इसलिए यहां पर हम क्या सोचे कि अगर यहां पर मल्टीप्लाई हो तो देखते हैं मल्टीप्लाई। तो देखो यहां पर ये 2 का गुणा, इसका 6 से 12। अब मैं 4 से 6, अब मैं पॉइंट का मल्टीप्लाई मुझे आते हैं तो अब मैं पॉइंट का मल्टीप्लाई करूंगा, मतलब आपके लिए बोल रहा हूं। तो 4 से भाग लगाते हैं 6 में, कितनी बार गया, एक बार।
फिर छह में से चार चला गया, कितना बच गया? दो, जो बच गया है दो, चार का क्या है? आधा है, मतलब यहाँ आधे का गुणा हो गया। फिर बारह का भाग लगाते हैं तीस पे, कितनी बार गया? दो बार, बारह चौबीस, तीस में से चौबीस गया, कितना बच गया? छह, छह बारह का क्या है? आधा है, तो छह बारह का आधा हो गया 2.5। अब देखो आप 1, 1.5, 2, 2.5 और आगे कितना लेंगे? 2.5 के बाद अब कितना आएगा? 3 आएगा, तो ये 3 से मल्टीप्लाई और 30 मल्टीप्लाई 3, 30 मल्टीप्लाई 3 कितना हो गया? 90। तो इसका मतलब इस सवाल का राइट आंसर क्या है? 90 है। ठीक है, अब बहुत सारे बच्चे ये भी बोलेंगे कि अरे सर इतना करने की जरूरत कहां थी, डायरेक्ट ही कर देते, मतलब एक का गुणा या दो का गुणा या तीन का गुणा। तो मेरे भाई अगर मैं आपको 90 से आगे पूछूं तो फिर क्या करोगे? तो यार ना वहां पर फिर 3.5 का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो वो कैसा आएगा फिर? इसलिए series आना जरूरी है पॉइंट वाली भी। और I think आपको समझ में आया हो तो अब पॉइंट वाली series तो आराम से कर ही लोगे, राइट। चलो आगे बढ़ते हैं। आगे है 12 6 6 9 18। अब इस series को पूरा करना है, तो मैं आपको जब भी आपको बार बार कह रहा हूं, याद रखना, बार बार यही कहता हूं कि जब भी कोई series आए, आपको अगर series स्टार्टिंग वाला 12 से 6 समझ में नहीं आया कि यार ये आधा कैसे हुआ और बाकी सब में तो बढ़ता जा रहा है, मतलब एक जगह कम हो रहा है बाकी सब बढ़ रहा है, तो कोई जरूरी नहीं है कि आप series को पहला पहला नंबर ही लेके चलो, कोई जरूरी नहीं है। आप series को यहीं से स्टार्ट कर लो, क्या फर्क पड़ रहा है, 12 को लास्ट में ले लेंगे, तो यहां से शुरू कर देते हैं। जैसे 6 से 6, 6 से 6 है, इसका मतलब हुआ एक से मल्टीप्लाई हो गया, सेम नंबर के लिए बार बार बोल रखा है एक का मल्टीप्लाई। अब 6 से 9, क्या 6 से 9 अब आप मल्टीप्लाई आता है आपको? अब आपको बिल्कुल आता है, क्योंकि अभी अभी मैंने सिखाया आपको। तो 6 से 9 में लगाओ भाग, कितनी बार भाग गया? एक बार, तो 9 में से 6 हटा दो, अब कितना बच गया? 3, तो 3 बच गया, तो यहां से क्या लगा दो? पॉइंट लगा दो, ठीक है, तो पॉइंट लगाए। अब पॉइंट लगाने, अच्छा आप तो यूं समझो, चलो पॉइंट वाला क्यों समझा रहा हूं आपको फालतू। 6 का भाग लगाओ, कितनी बार गया? एक बार गया। अब 9 में से 6 गया, कितना बच गया? 3, 3 6 का क्या है? आधा है, तो इसका मतलब आधे का मल्टीप्लाई यहां कर दो, हो गया 1.5 का मल्टीप्लाई। अब 9 से 18 पे जाओ, तो 9 से 18 में किसका मल्टीप्लाई हो रहा है? 2 का हो रहा है। अब आप देखो यहां पर क्या हुआ है, फिर ये कैसे चल रहा है? क्या हम इसको छोड़ दें? नहीं, आप छोड़ नहीं सकते। series में अगर नंबर है तो किसी न किसी पैटर्न से वो बना तो हो गया होगा। अब कैसे बना है वो देखो, यहां पर 2 का मल्टीप्लाई हुआ है, फिर 1.5 का मल्टीप्लाई है, फिर 1 है, तो 1 से बैक साइड में आओ क्या होगा? तो इसके लिए क्या होगा आप सब समझ सकते हो, 1 से बैक में आएंगे तो 0.5 का मल्टीप्लाई होता है। लेकिन मैं आपको डायरेक्ट समझाता हूं, कभी भी याद रखना अगर कोई नंबर है और आगे जाके वो हाफ हो जाए, आधा हो जाए, तो आधा होने के लिए माइनस तो आप कर ही सकते हो, लेकिन दूसरा तरीका वो है हमेशा जाना जब भी कोई नंबर आधा हो तो वहां आधे का मल्टीप्लाई करो। अगर आपको डिवाइड में जरूरत है भाग में तो 2 का भाग लगाओ। तो अगर आपको यहां, यहां देखो भाग की जरूरत नहीं है, हमें मल्टीप्लाई की जरूरत है, तो इसका मतलब है जब भी किसी नंबर को हाफ करना हो आप क्या करो, हाफ का मल्टीप्लाई करो। तो 12 से अगर 6 करना है तो 12 से 6 करने का मतलब है हाफ का मल्टीप्लाई करो ऐसे। अब देखो आप आधा, फिर 1, फिर 1.5, फिर 2, और आगे जाएंगे तो आगे का नंबर यहां पर क्या आएगा, 2.5 आएगा, तो ये 2.5 है। आया समझ में? अब देखो 18 से 2 का मल्टीप्लाई करो तो 18 का 2 से मल्टीप्लाई करें 36 हुआ, 36। और अच्छा ये मल्टीप्लाई भी सिखाता हूं जिनको नहीं पता हो, अगर दोस्तों कभी ये पॉइंट पांच वाला मल्टीप्लाई आए ना तो ये पूरा करने की जरूरत नहीं, आप डायरेक्ट कर सकते हो। कैसे, 18 से पहले दो का गुणा कराओ, 18 का दो से गुणा कितना हुआ 36, और पॉइंट पांच का मतलब होता है कि इस नंबर का आधा और जोड़ दो इसके अंदर, पॉइंट फाइव का मतलब यही होता है। तो पॉइंट फाइव, तो 18 का आधा कितना हुआ 9, तो 36 में 9 और ऐड कर लो, कितना हो गया 45। इट मीन्स हुआ कि यहां से नंबर जो आएगा वो 45 आएगा। क्लियर? ये गुणा पता है या नहीं आपको? तो चलो देखो एग्जांपल और बताता हूं मैं आपको। जैसे यहाँ 8 लिखा है और अगर 3.5 से इसको मल्टीप्लाई करवाना है, तो कभी भी अगर नंबर 0.5 से मल्टीप्लाई कराना हो तो क्या करते हैं, यहां से नंबर पूरा लो, 8 का 3 से गुणा करो, 8 3 कितना हुआ 24 हुआ। उसके बाद क्या करो, इस 8 का इस पॉइंट पांच से गुणा और कराओ, तो 8 का पॉइंट पांच से गुणा करना का मतलब है 8 का आधा और ले लो, तो 8 का आधा कितना हुआ 4, ये 4 साथ में और ले लो, तो 24 और 4 कितना हो गया 28 हो गया। ठीक है, ऐसे कोई भी नंबर आ जाए कितना बड़ा, जैसे 18 है, अब 18 का मल्टीप्लाई आपको करना है 5.5 से, कि 5.5 से करने पर कितना आएगा, तो 18 का पहले 5 से गुणा कर लो, 18 5 कितना होगा 90, और फिर यहां पर इसका आधा और ले लो तो 90 प्लस 9, तो आंसर कितना हो गया 99 हो गया। ऐसे इस तरह से आप series को कर सकते हो। डन। चलो और आगे बढ़ते हैं। आगे लिखा है 9 5 6 14। अब देखो 9 5 6 14, अब 5 6 14 तो बढ़ रहा है, लेकिन 9 से 5 क्या हो गया, हाफ हो गया, आधा हो गया, मतलब आधे के आसपास हो गया, कहने का मतलब। तो इसका मतलब एक नंबर ही कम हो रहा है और बाकी सब बढ़ रहे हैं, तो इसका मतलब है उस पर देखो अब माइनस करोगे तो पॉसिबल ही नहीं है। क्यों नहीं है, उसका रीजन पहले ही देख लो। अगर आप यहां माइनस करते हो तो एक जगह माइनस होगा तो बाकी जगह तो प्लस होगा। अब एक जगह माइनस और दो जगह प्लस हो तो आगे का नंबर आप कैसे लोगे फिर? तो इससे बेटर है कि इस सवाल को वैसे नहीं कर कर मल्टीप्लाई में डाला करो। अब मल्टीप्लाई में कैसे डाल सकते हैं, तो देखो 5 से 6 मल्टीप्लाई कर सकते हैं क्या? हाँ कर सकते हैं। अब हम नया सीख रहे हैं और कैसे कि 5 से 6 बनाना था, 5 का 1 से गुणा किया 5 आया, फिर उसके अंदर वापस 1 जोड़ दिया, तो 5 इंटू एक पांच, पांच प्लस एक छह हो गया। अब 6 से 14 जाए तो 6 इंटू दो, छह इंटू दो कितना हो गया 12, और यहां कितना लिखा 14, तो इंटू दो प्लस दो, तो ये हो गया छह इंटू दो बारह, बारह प्लस दो चौदह हो गया। आया समझ में? अब समझो यहां इंटू दो प्लस दो, यहां इंटू एक प्लस एक, तो यहां से यहां क्या होगा फिर? तो अगर यहां से यहां देखें तो अभी जस्ट आपको पीछे वाले सवाल में क्या बोला मैंने कि अगर कभी कोई नंबर आधा हो तो समझ जाना वहां पर आधे का गुणा कर सकते हो, क्योंकि वो आधा करना आपको। अगर मैं यहां से सोचूं कि 9 का अगर मैं आधा कर दूं तो 9 का आधा करने से क्या हो जाएगा 4.5 हो जाएगा, और हमें कितना लाना है 5, तो 4.5 में अगर मैं आधा और ऐड कर लूं तो हो गया ना 5। तो इसका मतलब है 9 का हाफ और हाफ प्लस हाफ, इसका मतलब जिसका मल्टीप्लाई कर रहे हो उसको ही जोड़ दो, तो आधा इंटू आधा प्लस आधा, फिर multiply 1 plus 1, multiply 2 plus 2। अब अगला नंबर क्या आएगा ये भी बताओ, क्या अगला नंबर 3 आएगा या अगला नंबर 4 आएगा? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगला 3 आना चाहिए 4 आना चाहिए। तो पहले इनका रिलेशन चेक करो, इनका रिलेशन क्या है। तो ये आधा है, आधा से एक हुआ, एक से फिर दो हुआ, इसका मतलब आधा का डबल एक, एक का डबल दो और दो का डबल फिर क्या लेंगे चार, तो दो का डबल चार मतलब इंटू चार और प्लस का चार, तो इंटू चार चौदह चार कितना फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी सिक्स में प्लस ऐड करो फोर, तो फिफ्टी सिक्स प्लस फोर ये हो गया कितना सिक्सटी। आया समझ में? तो यहां पर आपको हर एक सवाल को ऐसे समझ के चलना है कि बस इससे अलावा और कोई सवाल आएगा ही नहीं, और इस तरह का सवाल आ जाता हम छोड़ेंगे ही नहीं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं और अब देखो 87, 106, 68 और 125। अब यहां पर यहां से यहां नंबर बढ़ गया है, यहां कम हो गया है, फिर वापस बढ़ गया है, इसका मतलब हुआ यहां कोई मल्टीप्लाई की जरूरत नहीं है, क्योंकि एक जगह बढ़ रहा है, एक जगह कम हो रहा है, एक जगह बढ़ रहा है, एक जगह कम हो रहा है, और नंबर इतने बड़े हैं कि इतना बड़ा मल्टीप्लाई एग्जाम में नहीं आएगा। ऐसा नहीं 68 का 8 से गुणा 7 से गुणा करवा देगा, ऐसा नहीं है। तो फिर यहां पर देखते हैं कि यहां से यहां कितना बढ़ गया है, उसको चेक कर लेते हैं। तो यहां से यहां कितना बढ़ गया, तो 16 में से 7 गया तो कितना आया 9 आया। फिर यहां पर कितना आएगा 1 आएगा, इसका मतलब प्लस का 19 हो गया। फिर यहां से यहां चेक करते हैं यहां से यहां कितना कम हुआ, तो 16 में से 8 गया तो यहां 8 आया, और 9 में से 6 गया तो 3 आया, इसका मतलब है 19 है 38। नंबर देखते ही आइडिया लग जाता है कि इन दोनों नंबर को देख के पता तो चल ही गया होगा आपको आगे क्या होने वाला है। चलो देखो यहां से और बढ़ते हैं, 1 2 5 बढ़ गया है तो इसमें से इसको घटा के देख करो कितना बढ़ गया है, तो 15 में से 8 गया तो यहां पर 7 आएगा, और 11 में से 6 जाएगा तो 11 में से 6 जाने पर 5 आएगा, और क्या हुआ है प्लस हुआ है। अब नंबर देखो यहां से है प्लस का 19, फिर 38 और 57, मतलब 19 की टेबल, 19 का पहाड़ा चल रहा है। अब 19 के पहाड़े में अगला नंबर क्या आएगा, तो अगला नंबर आपको तो पता ही होगा क्योंकि आपको 19 का पहाड़ा तो आता ही होगा, ठीक है। तो यहां से 19, 38, 57, तो नेक्स्ट नंबर कितना होता है 76, तो ये 76 आएगा। अब 76 प्लस माइनस किसका आएगा, तो प्लस माइनस प्लस माइनस, ये माइनस का आएगा। अब 15 में से 6 जाएगा तो यहां पर 9 आएगा, फिर 11 में से 7 जाएगा तो 11 में से 7 जाने पर यहां 4 आएगा। तो इस सवाल का फाइनल आंसर कितना आ जाएगा, 49 आएगा। आ रहा समझ में? चलो आगे बढ़ते हैं। अगर समझ में आए तो लाइक का बटन जो देख रहे हो ये क्लिक कर दो एक बार, ठीक है। लाइक का बटन जरूर प्रेस करो, जिससे हमें जो है थोड़ा अच्छा लगता है कि अच्छा आपको समझ में आ रहा है, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखो, 45 से 49, फिर 55, 67, 97, मतलब सब नंबर बढ़ते बढ़ते ही जा रहे हैं, तो सब बढ़ते ही जा रहे हैं। अब आते हैं यहां से कितना बढ़ते हुए जा रहे हैं, तो चलो चेक कर लेते हैं। यहां से यहां कितना हो रहा है, 4 का गैप आ रहा है। यहां पर चेक करें तो यहां पर 6 का गैप आ रहा है। फिर यहां पर चेक करें तो यहां पर गैप आपका कितना 10 और 2 12 हो गया। फिर यहां पर चेक करें तो यहां का गैप तो 30 हो गया, ये 30 हो गया। अब देखना है हमें कि यहां से नंबर कैसे आगे आगे बढ़ते जा रहे हैं। तो यहां से यहां का पैटर्न चेक करो कैसे। अगर डायरेक्ट समझ में आ जाएगा 4 6 12 30, किसी किसी को डायरेक्ट समझ में आ जाता है, तो अगर किसी को डायरेक्ट समझ में आ जाता है तो अच्छी बात है, और जिनको डायरेक्ट समझ में नहीं आए आप क्या करो, आप यहां से अंतर का अंतर ले लो, ठीक है। ये अक्सर मैंने बोला है, जिनको समझ में डायरेक्ट नहीं आए वो अंतर का अंतर, अंतर का अंतर बोले तो इसको वापस सवाल समझो कि 4 और 6 सवाल है आपका, तो यहां से लेके चलो कैसे बन सकता है। तो 4 से 6, 4 से 6 में प्लस का 2 है, तो प्लस का दो है। दूसरा, क्या मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं? तो ट्राई करो, मल्टीप्लाई हो रहा हो तो। तो चार से छह में एक बार भाग गया, ये एक बार भाग गया, छह में से चार गया, अब कितना बच गया? दो। जो दो बच गया है वो चार का आधा होता है, इसका मतलब पॉइंट फाइव का मल्टीप्लाई हो सकता है। तो यहाँ पर दो काम हो गए, मतलब प्लस का दो से भी वो सीरीज बन सकती है, वन पॉइंट फाइव से बन सकती है मल्टीप्लाई से। अब यहाँ पर चेक करो तो क्या हो रहा है, प्लस का तो आ रहा है छह और मल्टीप्लाई से आ रहा है दो, ये हो गया छह इंटू दो बारह। फिर आगे चेक करते हैं, अब बारह से तीस, बारह से तीस पे यहाँ कितना हो रहा है, अठारह हो रहा है। और अगर इसमें मल्टीप्लाई की बात करूँ तो, तो मल्टीप्लाई में देखो बारह का भाग जा रहा है, कितनी बार जा रहा है, दो बार, तो चौबीस हो गया। चौबीस में से बचा कितना, छह, जो बारह का आधा होता है, इसका मतलब दो पॉइंट पांच हो रहा है। मतलब दोनों के दोनों बिल्कुल जम रहे हैं, बिल्कुल सेट हो रहे हैं। तो फिर मैं क्या करता हूं, इसको यहां से इसको नीचे अलग से लिख देता हूं वापस, तो ये आप नीचे आ जाओ सब इधर। तो इस सवाल का देखते हैं, फिर दो आंसर आ रहे हो तो। अब दो आंसर कैसे है तो ये भी समझना, दो से छह हम यहां पर क्या रिलेशन ले सकते हैं। और एक चीज याद ना दोस्तों, आपका जो सवाल है ना, अगर आपको लगे कि उसका आंसर कब आएगा तो उसका अंतर लो, नहीं समझ आ रहा है और अंतर लो, नहीं समझ आ रहा है और अंतर लो, आगे से आगे बढ़ते जाओ और आपको ये चेक करना है कि रिश्ता क्या बन रहा है, आपका सवाल कहीं न कहीं जाके हो ही जाएगा। जैसे दो से छह, दो से छह में अब मैं प्लस नहीं देखूं तो यहां से मुझे नजर आ रहा है कि ये तीन का गुणा हो रहा है, दो इंटू तीन छह हो जाएगा। अब छह से अठारह अगर हो रहा है तो छह से अठारह का मतलब तीन का गुणा करो, अठारह हो रहा है, आराम से बन रहा है। अब आते हैं यहां से और आगे जाएं तो अठारह से वापस तीन का गुणा करो तो अठारह तीन कितना हुआ, फिफ्टी फोर, चौवन हो गया। ठीक है, अब फाइनल आंसर के लिए आगे बढ़े तो यहां से यहां चेक करते हैं, थर्टी और फिफ्टी फोर ऐड करो तो कितना हो गया, एटी फोर हो गया। अब 84 अगर फाइनल में ऐड करेंगे तो फाइनल आंसर कितना होगा, तो सात चार ग्यारह की एक और नौ और नौ अठारह, मतलब इस सवाल का फाइनल आंसर कितना होगा, वन एट वन होगा। किस अकॉर्डिंग, इसके अकॉर्डिंग, मल्टीप्लाई थ्री वाले के अकॉर्डिंग। अगर मैं इस सवाल को यहां से वापस देखूं इस सवाल का आंसर और क्या हो सकता है, तो यहां पर हमारे क्या हो रहा था उसके लिए मैं एक काम करता हूं, सवाल ही वापस लिख देता हूं यहां से। चलो सवाल देखो, जैसे 45 है, 45 हो गया, 49, then 55, then 67, then 97। ठीक है, अब लेके चलते हैं इसको। चलो यहां से यहां देखें तो क्या हो रहा था, प्लस का 4, फिर यहां से यहां प्लस का 6, फिर यहां से यहां प्लस का 12, 12, फिर यहां से यहां प्लस का 30, ये हो रहा है। उसके बाद देखें तो यहां से यहां पर, यहां से यहां 1.5 का गुणा हो रहा है, फिर यहां से यहां चेक करें तो इंटू दो हो रहा है, फिर यहां से यहां चेक करें तो 2.5 हो रहा है, और फिर आगे लेके चेक करें यहां से यहां तो अब क्या करेंगे, तो अब समझो 1.5 का गुणा, फिर 2 का गुणा, फिर 2.5 का गुणा, तो इसलिए आधे आधे का गैप चल रहा है, और आधे आधे का गैप चले तो आगे कितना आएगा, 3 आएगा, और 30 इंटू तीन कितना हुआ, 90 हुआ, और इस सवाल का फाइनल आंसर कितना होगा, तो यहां से 187, मतलब हुआ 187। तो यहां से वहां चेक करो, इसका एक आंसर जो आया था वो किस वजह से आया था, मल्टीप्लाई की वजह से। तो यहां से 54 हुआ, 30 में 54 84 आया, और 84 को हम जब जोड़ेंगे तो सात, सात चार ग्यारह एक और 181 ये हो गया। ठीक है, और इसके अंदर अगर चेक करें तो 1.5, 2, 2.5 और 3, और 3 से यहां कितना हो गया एट सेवन। मतलब आपके सामने सवाल जो है वो सवाल एक ही है, तो सवाल वही है लेकिन उसके आंसर जो है वो उसके आंसर दो है। क्लियर? अब दो आंसर, दोनों ही आंसर अलग-अलग है, इसलिए बहुत टाइम एग्जाम में जब सवाल करते हैं तो सवाल करने पर हमें ऐसा लगता है कि शायद 181 आंसर है और हम उसको 181 करके आ जाते हैं, या फिर 181 नहीं हुआ तो फिर क्या करते हैं, तो बहुत सारे फिर गाड़ी छोड़ देते हैं कि 181 तो ऑप्शन में ही नहीं था। इसका मतलब ये नहीं कि सवाल गलत था, इसका मतलब है उसका तरीका दूसरा लिया गया होगा। तो इस तरह से इस सवाल को आप दो तरीके से कर सकते हो। आया समझ में? चलो बढ़ते हैं आगे, अगला सवाल देखो। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट लिखा है three four ten thirty three और वन थर्टी सिक्स। अब नेक्स्ट नंबर क्या होगा उसके लिए देखो, तो थ्री से फोर हो रहा है। अब थ्री से फोर में यहां पर थ्री से फोर में कितना गैप है दोस्तों, एक का गैप है। तो क्या यहां अचानक कोई नंबर बढ़ रहा है क्या? तो थ्री से फोर ठीक है, फोर से टेन कोई ज्यादा बड़ा नहीं है, टेन से थर्टी थ्री थोड़ा सा बड़ा है, लेकिन थर्टी थ्री से वन थर्टी सिक्स चला गया है, मतलब सौ का गैप आ गया लगभग लगभग। अब सौ का गैप है और फर्स्ट में सिर्फ एक का गैप है, इसका मतलब मल्टीप्लाई तो हुए होगा, क्योंकि इतना बड़ा गैप अचानक तो आएगा नहीं। तो यहां से चलते हैं थ्री से फोर। अब थ्री से फोर कैसे बन सकता है, अगर मल्टीप्लाई में सोचे तो, तो यहां पर हो सकता है थ्री मल्टीप्लाई वन, थ्री हो गया, और फिर फोर लेना है तो प्लस का वन और ले लो, तो मतलब मल्टीप्लाई वन प्लस वन। तो यहां से फोर से फिर चेक करो, तो फोर से चेक करें तो फोर टू मल्टीप्लाई टू एट हो गया और प्लस टू ये हो गया टेन हो गया। फिर यहां से यहां चलते हैं थर्टी थ्री, तो मल्टीप्लाई थ्री तो ये हो गया थर्टी और उसमें ऐड कर लो थ्री, तो ये हो गया मल्टीप्लाई थ्री प्लस थ्री, यहां तक हो गया। अब इसमें चेक करें तो मल्टीप्लाई फोर, मल्टीप्लाई फोर से होता है थर्टी थ्री फोर मतलब one thirty two, one thirty two then plus करो फोर, वन थर्टी सिक्स हो गया। अब हमारा नेक्स्ट नंबर जो लेना है मल्टीप्लाई फाइव प्लस फाइव कर देंगे, ठीक है, मल्टीप्लाई फाइव प्लस फाइव। अब मल्टीप्लाई फाइव करो तो फाइव का आंसर यहां से कितना आएगा, तो वन थर्टी सिक्स का हाफ कर लो। और वन थर्टी सिक्स का हाफ कितना होता है, तो पचास और अठारह मतलब सिक्सटी एट। अच्छा ये क्यों बोला मैंने, तो एक आपको याद हो मैथ्स में किसी भी नंबर को अगर कभी आप पांच से गुणा करना चाहो तो आपको क्या करना है, इस नंबर का आधा कर लेना। क्या करना, हाफ, हाफ करके उसके पीछे जीरो लगा दो, वो उसका मल्टीप्लाई गुणा ही होता है। तो इसका मतलब मुझे 136 को 5 से गुणा करना है, इसलिए मैंने बोला कि उसका आधा कर लो, तो 68 और उसके पीछे जीरो, वन एट, सॉरी, सिक्स एट जीरो, छह सौ अस्सी हो गया। और फिर उसमें कितना ऐड करना है, 5 और ऐड करना है, तो 685। तो इस सवाल का राइट आंसर क्या हो गया, 685 हो गया। क्लियर? चले आगे नेक्स्ट देखो। नेक्स्ट है four nine seventeen thirty five और 69। अब आते हैं इसका आंसर कैसे लिया होगा, तो नंबर देखो, नंबर आगे आगे चलते जा रहे हैं, ठीक है। अच्छा नंबर चेक करो, 4 से 9, 9 से 17, 17 35, लगभग थोड़ा सा नंबर को ध्यान से देखो, आपको पता चल जाएगा हो क्या रहा होगा कैसे। चलो एक बार नहीं पता चले तो कोई बात नहीं, अंतर करो। 4 से 9 में कितना अंतर है, 5 का अंतर है। यहां से यहां कितना अंतर आया होगा, तो यहां से 8 का अंतर है, ठीक है। फिर 17 से यहां चेक करो, अब 17 से 35 में चेक करो तो 18 का अंतर यहां पर भी है। फिर यहां से यहां चेक करो कितना अंतर हो सकता है, तो 34 का अंतर ये आया।
ठीक है, पहले पांच है, फिर आठ है, अठारह और चौंतीस है। अब चेक करो यहां पर और अंतर कुछ बैठ रहा है क्या, तो पांच से आठ में अंतर क्या बैठ रहा है, तो यहां पर प्लस का तीन हो सकता है। फिर यहां पर चेक करें तो प्लस का दस हो सकता है। फिर यहां से यहां चेक करें तो प्लस का सोलह हो रहा है। अब नेक्स्ट क्या होगा हमें ये पता करना है, लेकिन पहले ये तो पता चले ये कैसे चल रहे हैं। तो तीन से दस, तीन से दस में मतलब सात का गैप आ रहा है। फिर यहां से यहां देखें तो छह का गैप आ रहा है। अब यहां सात का गैप है, फिर छह का गैप है, इसका मतलब अगला गैप तो फिर पांच का आएगा अगर इस अकॉर्डिंग आगे जाएं तो। तो यहां पर सात, छह और पांच आया। अब पांच अगर ले तो सोलह और पांच कितना हुआ, इक्कीस हुआ। तो फिर यहां का नंबर कितना आएगा, तो ये अगर इसके अकॉर्डिंग चले तो फिफ्टी फाइव आएगा। ठीक है, प्लस करना है तो 34 में 21 प्लस करो, 55 आ गया। अब फाइनल आंसर देखें, फाइनल आंसर क्या होगा, तो इसका फाइनल आंसर लेने के लिए हम ऐड करेंगे 55 को। 69 में 55 ऐड करो तो 954 हो गया और यहां से 124 हो गया, मतलब इसका आंसर कितना हुआ 124। ठीक है, लेकिन हर सवाल में ये ध्यान रखो, अगर मैं भी ऑप्शन में 124 नहीं हुआ तो क्या इसका आंसर और हो सकता है क्या? तो हमने अभी जो लिया है वो लिया है प्लस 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 वाले के अकॉर्डिंग। अगर एग्जाम में ये ऑप्शन नहीं हुआ तो बीच में डाल देते हैं और, और इसी सवाल को वापस ट्राई करते हैं कि इसका और आंसर हो सकता है क्या। तो 4 9 17 35 और 69। अच्छा, दूसरा एक पॉइंट और जो आप एग्जाम में हमेशा याद रखना, एग्जामिनर जो है वो अक्सर सबसे पहले मल्टीप्लाई को प्रायोरिटी देते हैं, then addition आता है। तो मल्टीप्लाई को अगर प्रायोरिटी देते हो तो हम पहले मल्टीप्लाई क्यों नहीं कर रहे हैं, तो ये तो मैंने बता दिया डिफरेंस के अकॉर्डिंग। अगर मल्टीप्लाई को प्रायोरिटी देते हैं तो देखो 4 से 9 में क्या मल्टीप्लाई कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। तो फोर टू ज़ा एट हो गया, फोर टू ज़ा एट ये हो गया। Then यहां कितना लिखा 9, तो क्या कर सकते हैं, प्लस का 1 हो गया। अब 9 से चलते हैं 17 में, तो नाइन टू ज़ा एटीन, एटीन माइनस वन सेवनटीन हो गया। अब 17 से नेक्स्ट आगे बढ़े तो सेवनटीन टू ज़ा थर्टी फोर प्लस वन ये हो गया 35 हो गया। 35 का डबल करें तो ये हो गया 70, 70 माइनस वन ये हो गया 69 हो गया। तो double plus one double minus one double plus one double minus one, then next number अगर ट्राई करें तो क्या आएगा, डबल प्लस वन आएगा। अब 69 का डबल करें तो 69 का डबल कितना हुआ 138, और 138 प्लस 1 139, तो इसका आंसर कितना हो गया 139 हो गया। क्लियर? चलो आगे देखते हैं। अब देखो अगला सवाल देखते हैं, 3 से 5, 5 से 13, 13 से 43, देन 177। अब देखते हैं 3 से 5 कैसे हो सकता है। तो अब हम वहां चलते हैं कि हम एडिशन भी साथ में लेके चलें और मल्टीप्लाई भी, कि यहां एडिशन हो सकता है, प्लस हो रहा है या मल्टीप्लाई हो रहा है। तो 3 से 5, 3 से 5 में एक तो होता है प्लस का 2 हो रहा है, और अगर मल्टीप्लाई करें तो, तो मल्टीप्लाई क्या हो सकता है, देखो 3 मल्टीप्लाई 1 प्लस 2, और देखें तो यहां पर 3 मल्टीप्लाई 2 माइनस 1, तो multiply 1 plus 2 multiply 2 minus 1, ये दो पैटर्न या तीन पैटर्न बन सकते हैं ऐसे। अब नेक्स्ट देखते हैं नेक्स्ट कौन सा पैटर्न यहां पर लग सकता है। और तो 5 से 13, अब 5 से 13 में अगर प्लस करें तो प्लस कितना हो रहा है 8, तो यहां से प्लस का 8 हुआ। अगर हम इस तरह से मल्टीप्लाई लेके चलें तो दोस्तों ध्यान ना, मल्टीप्लाई 1 तो वापस करना ही मत कभी, अगर मल्टीप्लाई वन यहाँ करते हैं तो वहाँ यहाँ वापस मल्टीप्लाई वन मत करना, क्योंकि मल्टीप्लाई वन का मतलब क्या है, थ्री मल्टीप्लाई वन तो थ्री तो है, तो इसका मतलब प्लस टू हो रहा है। अगर मैं फाइव मल्टीप्लाई वन करके फिर प्लस कर रहा हूं तो वो तो एक ही बात होगी, प्लस के बराबर। तो यहां पर अगर करना हो तो फिर ऐसा नहीं, फिर आप मल्टीप्लाई वन नहीं, फिर मल्टीप्लाई कितना करो, टू करो। तो यहां से मल्टीप्लाई टू, अब हो गया फाइव टू ज़ा टेन और टेन प्लस थ्री कितना हो गया थर्टीन, ये हो गया ऐसे। तो यहां से पहले वाला जो है इसको अब मैं कलर जो है वो चेंज कर लेता हूं, कलर इसके अकॉर्डिंग रखते हैं, येलो के अकॉर्डिंग, ठीक है, ताकि आपको एक जैसा नजर आए। तो multiply one plus two, multiply two plus three, then यहां से यहां पर चलते हैं नेक्स्ट। अब यहां पर चले, अच्छा ये हो सकता है क्या डबल वाला, तो ये माइनस में चल रहा है, ये आपको देखो साफ दिख रहा है, multiply one plus two, multiply two plus three. तो एक बार इसको ट्राई करते हैं, यही पूरा बन जाए तो काम खत्म हमारा। तो मल्टीप्लाई थ्री, मल्टीप्लाई थ्री से कितना हुआ थर्टी नाइन, और यहाँ कितना है फोर्टी थ्री, थर्टी नाइन से फोर्टी थ्री जाना है तो प्लस का फोर हो जाएगा। तो इसका मतलब multiply one plus two, multiply two plus three, multiply three plus four, और नेक्स्ट नंबर यहां से यहां चले तो क्या आएगा, मल्टीप्लाई फोर प्लस फाइव होना चाहिए। अब मल्टीप्लाई फोर करो तो 43 का मल्टीप्लाई फोर से करोगे तो कितना आएगा 172, 172 में 5 ऐड करो 177 आ गया। इसका मतलब हमारी सीरीज जो है वो ये वाली चल रही है। अब यहां से आगे चले तो नेक्स्ट नंबर क्या आएगा, नेक्स्ट नंबर आएगा मल्टीप्लाई फाइव प्लस सिक्स आएगा। तो मल्टीप्लाई फाइव प्लस सिक्स करो तो इसका मल्टीप्लाई फाइव करो। अब फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे कितना हो गया फाइव, तो यहाँ सेवन फाइव जा thirty five, then three, thirty five three eighteen, thirty eight, then five और फाइव और थ्री, फाइव थ्री कितना हो गया eight, eight eight five plus six, eight eight five plus six, next number क्या होगा एट नाइनटी वन। तो इसका फाइनल आंसर क्या हो गया eight ninety one. Clear. Next number देखो, नेक्स्ट नंबर है four eight twenty fifty six. Four से एट हो रहा है, एट से ट्वेंटी और ट्वेंटी से फिफ्टी सिक्स। अगर हम यहां पर देखें तो ये हो गया प्लस का फोर, नेक्स्ट में प्लस का ट्वेल्व, नेक्स्ट में प्लस का थर्टी सिक्स। इसका मतलब ये तो देखते ही डायरेक्ट हो गया सवाल कैसे कि यहां से फोर से ट्वेल्व ये थ्री का मल्टीप्लाई हो गया, और ट्वेल्व से थर्टी सिक्स अगेन थ्री का मल्टीप्लाई हो गया, तो देन अगेन थ्री का मल्टीप्लाई करो वन जीरो एट आ जाएगा। और वन जीरो एट अगर लेंगे तो फाइनल आंसर कितना होगा, तो फिफ्टी सिक्स में एट ऐड कर लो सिक्सटी फोर, तो फाइनल आंसर हुआ वन सिक्सटी फोर। ये हो गया इसका आंसर वन सिक्सटी फोर। डन। चलो नेक्स्ट बढ़ते हैं। नेक्स्ट है टू फोर थर्टीन सिक्सटी वन। अब टू से फोर, टू से फोर हो रहा है, मतलब मल्टीप्लाई का टू ले सकते हो और प्लस का टू भी ले सकते हो। अब फोर से थर्टीन, फोर से थर्टीन में मल्टीप्लाई कैसे ले सकते हैं, तो मल्टीप्लाई में हमें कुछ कुछ कॉम्बिनेशन बनाने पड़ेंगे, मतलब मल्टीप्लाई थ्री, जैसे मल्टीप्लाई थ्री हो सकता है। अब मल्टीप्लाई थ्री हो तो ट्वेल्व प्लस वन होगा, और अगर ऐड करें तो ऐड करने पर तो नाइन आएगा, ठीक है। नेक्स्ट यहां से देखो नंबर थर्टीन से सिक्सटी वन हो गया है, तो इसका मतलब सिक्सटी वन हुआ तो ये तो कंफर्म मान के चलो कि मल्टीप्लाई तो काम आया है। अब मल्टीप्लाई कितना हो रहा है हमें बस वो समझना है, तो कितना हो रहा है तो उसके लिए देखो ये यहां से एडिशन तो काम आएगा नहीं। नेक्स्ट क्या ये मल्टीप्लाई काम हो रहा है? नहीं, ये भी मल्टीप्लाई कहीं नहीं आ रहा है, क्योंकि यहां मल्टीप्लाई टू है, थ्री प्लस वन है, तो फिर यहां क्या करेंगे। अब थर्टीन के टेबल में सिक्सटी वन के आसपास कुछ होता है क्या, चेक करो। थर्टीन के टेबल में सिक्सटी वन के आसपास कोई नंबर हो, हाँ तो वो होता है फाइव का।
थर्टीन फाइव जा सिक्सटी फाइव, सिक्सटी फाइव में से फोर कम करो तो आता ये। अब हमें अगर एक नंबर कोई मिल जाए तो उसको यहां दूसरी जगह सेट करना है कि दूसरी जगह सेट हो सकता है क्या। अगर यहां पांच का मल्टीप्लाई है तो यहां पांच का मल्टीप्लाई करो, फोर फाइव जा ट्वेंटी, लेकिन ट्वेंटी से थर्टीन ये तो काफी दूर हो जाएगा। तो फिर ये फाइव से मल्टीप्लाई है तो यहां मल्टीप्लाई फाइव से कम करो तो फिर फोर का करो, तो फोर का फोर से मल्टीप्लाई करो कितना हो गया सिक्सटीन। अब यहां कितना लिखा थर्टीन, तो सिक्सटीन से थर्टीन लाना है, आराम से आ सकता है। इसका मतलब देखो यहां से अब हमारा सेट बनने लग गया है, multiply five minus four, multiply four minus three, मतलब पहले पांच का गुणा यहां हुआ, फिर यहां चार का, तो इसका मतलब यहां किसका मल्टीप्लाई होना चाहिए थ्री का। फिर माइनस जो नंबर हो रहा है वो चेक करो, माइनस का फोर माइनस का थ्री, then यहां आएगा माइनस का टू, क्या नंबर बैठ रहा है या नहीं बैठ रहा वो चेक करो। टू मल्टीप्लाई थ्री सिक्स और सिक्स माइनस टू फोर हो रहा है। और इसीलिए मैंने आपको बोला था कि जब भी कोई क्वेश्चन सॉल्व करो आपको जरूरी नहीं है कि पहला नंबर लेकर ही सॉल्व करो, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे भी होंगे जो टू से फोर को बस मल्टीप्लाई टू ही करेंगे और वो वहीं बैठे रहेंगे कि ये आगे क्यों नहीं हो रहा, आगे क्यों नहीं हो रहा, जबकि इसका पैटर्न कुछ ऐसा है। ठीक है, अब नेक्स्ट नंबर का आंसर क्या आएगा, तो नेक्स्ट नंबर देखो मल्टीप्लाई थ्री मल्टीप्लाई फोर मल्टीप्लाई फाइव, तो नेक्स्ट हम क्या लेंगे मल्टीप्लाई सिक्स लेंगे, तो मल्टीप्लाई सिक्स हुआ। अब मल्टीप्लाई सिक्स में से माइनस कितना करेंगे तो टू थ्री फोर फाइव, तो मल्टीप्लाई माइनस ये फाइव करेंगे। अब सिक्स का मल्टीप्लाई करें तो कितना आएगा थ्री सिक्सटी सिक्स, तो ये आया थ्री सिक्सटी सिक्स, माइनस का फाइव करेंगे तो इस सवाल का फाइनल आंसर आएगा थ्री सिक्सटी वन। क्लियर, शानदार सवाल। चलो नेक्स्ट नंबर देखो, 60 से 30, 30 से 20, 20 से 15। ये सवाल एक बार नहीं दो तीन बार अलग अलग एग्जाम में बहुत आ चुका है। अब आपको मैं बताता हूं ये सवाल दो तरीके से हो रहा है, कैसे देखो। एक तो होता है कि सबसे पहले ये नंबर कम होते जा रहे हैं, तो कम होने का मतलब होता है माइनस, तो एक बार माइनस करके ट्राई करो। यहां से यहां लेते हैं तो माइनस का 30 हो गया, देन 30 से 20 माइनस का 10 हो गया, 20 से 15 माइनस का 5 हो गया। अब नेक्स्ट बताओ क्या आएगा, तो 30 से 10 हुआ, 10 से 5 हुआ है। अब आते हैं कि ये कैसे, जैसे यहां पर देखा जाए तो ये तो 3 का डिवाइड हुआ है, अब यहां से यहां देखा जाए तो ये तो 2 का डिवाइड हुआ है, फिर यहां से यहां देखा जाए तो फिर तो हम 1 का डिवाइड करें। अगर हम 1 का डिवाइड करें तो 5 में 1 का डिवाइड करें तो इसका मतलब यहां कितना आएगा, 5 में 1 का डिवाइड करेंगे कितना आएगा, 5 आएगा। ठीक है, उसके बाद क्या हो रहा है, यहां 30 माइनस, फिर यहां माइनस, फिर यहां माइनस, तो यहां पर भी क्या आएगा, माइनस आएगा, और यहां माइनस करें तो 15 माइनस 5, इसका मतलब यहां का आंसर कितना आया, 10 आएगा। क्लियर, इसका मतलब इसका आंसर 10 आएगा। ये हो गया इसका एक तरीका अगर ऐसा करें तो। लेकिन दिक्कत यह है कि अगर माना कि नेक्स्ट नंबर और पूछ लिया तो, चलो ये तो हो गया 10 तक तो हमारा काम हो गया, लेकिन अगर नेक्स्ट नंबर और पूछ ले तो ये पैटर्न तो काम आ ही नहीं सकता, क्योंकि नेक्स्ट में तो जीरो आएगा और जीरो का डिवाइड अगर किसी नंबर में कर दिया आपने तो जीरो से डिवाइड करोगे तो इन्फिनिटी वाले में शो हो जाएगा। इसका मतलब है इससे नेक्स्ट नंबर नहीं आ सकता। हाँ, इतना सा पूछा तब तक तो हमारा काम चल जाएगा। ये हो गया एक पैटर्न। चलो दूसरा देखते हैं, अगर इस सवाल को ऐसा नहीं करें तो और कैसे कर सकते हैं वो देखते हैं। तो 60 से देखते हैं, 60 फिर है थर्टी, देन ट्वेंटी और फिफ्टीन। इस नंबर पे ऐसा सोचो कि हम 60 से 30 जाएं तो उसका पैटर्न क्या हो सकता है, मतलब 60 से 30 जाने के लिए क्या कर सकते हैं, 60 से 30 कैसे आ सकता है। तो एक तो हो सकता है यहां पर 2 का डिवाइड हो जाए डायरेक्ट ही, लेकिन यहां का डिवाइड करो तो डिवाइड यहां पर होगा नहीं, क्योंकि 1.5 या ऐसा करके कुछ करना पड़ेगा, फिर उससे 20 से वापस नहीं होगा। तो इसलिए मैथ्स में एक तरीका है कि अगर कभी आपकी गाड़ी रुक गई हो तो उसको ऐसा सोचो कि मुझे 60 से 30 लाना है और अगर भाग नहीं हो रहा है तो गुणा से लाना हो तो कैसे ला सकते हैं। मतलब 60 से या 60 को 60 को किससे मल्टीप्लाई करूं कि 30 आ जाए, 60 को किससे मल्टीप्लाई करूं कि 30 आ जाए, तो x की वैल्यू फाइंड करनी है, तो इसका मतलब 30 उधर रहेगा और 60 उसके नीचे आ जाएगा, और इससे ये हो जाएगा वन बाय टू, मतलब 60 को वन बाय टू से मल्टीप्लाई करो 30 हो जाएगा। अब ये चीज मैंने आपको आगे बताई थी कि कभी भी किसी नंबर को अगर आधा करना हो तो आधे का मल्टीप्लाई कर दो तो आधा हो जाएगा। अब 30 से 20 लाना है, वहां तो आधा नहीं है, तो अब किसका गुणा करें, तो चलो इसको भी देखते हैं। 30 को किससे मल्टीप्लाई करें कि 20 आ जाए, तो इसका मतलब है x की वैल्यू कितनी होगी, तो 20 अपॉन थर्टी, तो 20 अपॉन थर्टी, जीरो जीरो कट गया, मतलब टू बाय थ्री से मल्टीप्लाई करो, तो इसको अगर टू बाय थ्री से मल्टीप्लाई करें तो ये हो जाएगा टू बाय थ्री से मल्टीप्लाई करें 20 आ जाएगा। तो सबसे पहले यहां पर चेक करो, मैं यहां से कलर चेंज कर देता हूं, इसमें है वन बाय टू, ठीक है, इसमें वन बाय टू आया, इसमें टू बाय थ्री आया। अब 20 से 15 बनाना हो तो यहां से किसका मल्टीप्लाई करें, तो 20 को किससे मल्टीप्लाई करें कि यहां से 15 आ जाए, देन x की वैल्यू क्या होगी, 15 अपॉन ट्वेंटी होगी, और फिर 5 से डिवाइड करो, 5 से थ्री बाय फोर आएगा। मतलब हुआ कि हम यहां से यहां जाना चाहें तो थ्री बाय फोर का ऐसे मल्टीप्लाई करो। अब नेक्स्ट नंबर क्या आएगा वो चेक करो। तो अब आप पैटर्न को समझो, पैटर्न क्या चल रहा है, one by two, two by three, three by four, मतलब वन टू, फिर टू से टू थ्री, फिर थ्री से थ्री फोर, और फोर से फोर फाइव। इसका मतलब है नेक्स्ट नंबर आएगा मल्टीप्लाई फोर बाय फाइव। अब 15 को फोर बाय फाइव से मल्टीप्लाई करो, तो 15 को फोर बाय फाइव से मल्टीप्लाई करो तो फाइव से ये हो गया थ्री, और थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, ये हो गया ट्वेल्व, ये हो गया एक नंबर आपका ट्वेल्व आ गया। ठीक है, अगर आपको नेक्स्ट नंबर जाना था आप, अब आप नेक्स्ट नंबर भी जा सकते हो। कैसे, फाइव से आगे चलो तो फाइव बाय सिक्स लिख सकते हो, और यहां से ट्वेल्व है, ट्वेल्व को फाइव बाय सिक्स से मल्टीप्लाई करो तो ये हो गया सिक्स से टू, और टू से कितना आया टेन, इसका मतलब अगला नंबर यहां पर नेक्स्ट आपका टेन आएगा। तो इस तरह से series जो है ना वो series ऐसे देखो इस तरह से चलती है। फिर हम सोचते हैं कि टेन तो ऑप्शन में है ही नहीं, हमारा गलत हो गया, ऐसा नहीं है, series को बनाना भी पड़ता थोड़ा बहुत, तो series को बनाने में ये मिला। अभी तो रुको, अभी तो और बाकी है। अब और कैसे बाकी है और समझो। अब अब इस सवाल को थोड़ा सा जुगाड़ से अगर किया जाए ना तो इस सवाल डायरेक्ट भी हो सकता है। डायरेक्ट कैसे तो समझना, अब जुगाड़ से करने का मतलब क्या है मेरा, तो समझना ऐसा होता नहीं है, ठीक है। मैं आपको बता रहा हूं कि अगर जुगाड़ से कर लेते तो हो सकता था ये सवाल कैसे। चलिए देखिए क्या करना है आपको, फर्स्ट नंबर को पकड़ लो, सिर्फ फर्स्ट नंबर को पकड़ के यहां डिवाइड करो। तो यहां डिवाइड देखा जाए तो किसका, दो का भाग हुआ। अब साठ से देखो बीस आ रहा है, तो साठ से बीस आ रहा है, इसका मतलब साठ में तीन का भाग लगा दो। सिक्सटी में, ओनली सिक्सटी में, बार बार इसी को पकड़ के सिक्सटी में टू का डिवाइड करेंगे थर्टी आ गया, सिक्सटी में थ्री का डिवाइड करेंगे ट्वेंटी आ गया, सिक्सटी में अगर फोर का डिवाइड करेंगे तो फोर्टीन, ये फिफ्टीन आ गया आपका। अब देखो टू का डिवाइड किया, थ्री का डिवाइड किया, फोर का डिवाइड किया, इसका मतलब नेक्स्ट नंबर अगर आपको लाना है तो फाइव से डिवाइड करो, अगर आपको उसके बाद और नंबर लाना है तो इसका मतलब आप सिक्स से डिवाइड करो, तो आपका नंबर आता रहेगा। तो इसका मतलब है सिक्सटी को फाइव से डिवाइड करो तो यहां पर ट्वेल्व आएगा, और सिक्सटी को अगर सिक्स से डिवाइड करो तो यहां पर टेन आएगा। इसका मतलब ये नंबर आपके सेम वही नंबर यहां पर आ रहे हैं, लेकिन एक ही नंबर को पकड़ के चले तो ऐसे आ रहा है। तो ये था आपका पूरा सवाल जिसको इस तरीके से पूरा कर सकते हैं। क्लियर? बढ़े आगे, चलो चलो अब देखो ये सवाल है, इस सवाल को यहां पर जो मुझे भेजा था उसके लिए अब इसको सॉल्व करते हैं। एक से तेरह लिखा हुआ, तेरह से एटी थ्री, फोर वन नाइन और वन सिक्स सेवन नाइन। अच्छा ये सवाल आया कहाँ है ये भी मैंने पता किया है, ये सवाल आईबीपीएस 2017 में आया हुआ सवाल है एक। तो अब इस सवाल को सॉल्व कैसे करें, तो सबसे पहले मैं जब भी सीरीज पढ़ाता हूं आपको शुरू से क्या बोलता आ रहा हूं, सबसे पहले सवाल को देख लो, क्या अचानक कोई नंबर बढ़ा है क्या? तो एक से तेरह, ये खुद ही अचानक बढ़ा हुआ वैसे तो, तेरह से तेरह से एटी थ्री, फिर फोर वन नाइन, तो यहां से देखो एटी थ्री से सीधा फोर वन नाइन और फोर वन नाइन से सीधा सिक्सटीन हंड्रेड के पास चला गया है। इसका मतलब है नंबर अचानक बढ़ रहा है, और नंबर अगर अचानक बढ़ेगा तो ऑब्वियस सी बात है मल्टीप्लाई तो हो गया होगा। अब मल्टीप्लाई अगर हो रहा है तो कितना मल्टीप्लाई हो रहा है उसका एक जुगाड़ दे के चलो कैसे। अच्छा स्टार्टिंग से तो करो ही मत, यहां से आप रुक जाओ क्योंकि यहां से दिक्कत हो सकती है। मैं बार बार कह रहा हूं छोटे नंबर दिक्कत कर सकते हैं, बड़े नंबर कैसे दिक्कत नहीं करते समझो। यहां क्या लिखा है फोर वन नाइन, लगभग चार सौ के आसपास है, लगभग आइडिया लो। और यहां पर देखो कितना लिखा हुआ 1679, इसका मतलब है 1600 के आसपास चला गया, 1600 1700। तो यहां तो 400 तक ही था, लेकिन वहां जाके देखो तो तो 1600 के आसपास चला गया। इसका मतलब है वो 4 का मल्टीप्लाई से हम चेक कर सकते हैं कि भाई 4 का गुणा के आसपास वो नंबर गया है, तो 4 के आसपास का नंबर है या नहीं है, चलो चेक कर लेते हैं कि या तो 4 हो या फिर 5 हो। तो 4 से चेक करते हैं, तो 419 को मल्टीप्लाई करते हैं किससे, 4 से, तो नाइनटीन फोर जा सेवेंटी सिक्स हो गया और फोर फोर जा सिक्सटीन हो गया, मतलब हुआ 1676। तो यहां से यहां देखा जाए तो 1676 मतलब मल्टीप्लाई हो रहा है 4 से और 76 तक पहुंच गए और आगे कितना लिखा 79, इसका मतलब हुआ इसमें 3 ऐड कर रखा है। तो यहां पर मल्टीप्लाई हो रहा है 4 का और 3 उसमें ऐड कर रखा है। और पीछे आओ, अब देखो यहां से यहां नंबर है 83, तो 83 को लगभग मान के चलो 80, और 419 मतलब कितना हो गया 400, तो इसका मतलब है ये 80 के आसपास है, वो 400 के आसपास है। अब 80 से 400 अगर जाना है तो इसका मतलब मल्टीप्लाई किससे होगा, 5 से, तो 400 तक पहुंचेंगे। तो यहां से 5 से चेक कर लेते हैं, तो यहां से 5 से मल्टीप्लाई चेक करो, तो 5 3 जा 15, ये यहाँ बचा कितना 1, 8 4 जा 40 और ये आ गया 415। अब वहां लिखा है 419 और हमारे आ रहा है 415, इसका मतलब कितना एक्स्ट्रा है 4, तो यहां पर मल्टीप्लाई हम कर देते हैं किसका, 5 का, और फिर इसमें ऐड कर देते हैं 4 को, ऐसे, ठीक है। अब देखो यहां से यहां चला था, अब आपको पैटर्न समझ में आ जाना चाहिए कि पैटर्न क्या चल रहा होगा। देखो यहां मल्टीप्लाई 4 हुआ है, यहां मल्टीप्लाई 5 का हुआ है, इसका मतलब यहां मल्टीप्लाई 6 का होना चाहिए और यहां मल्टीप्लाई फिर 7 का होना चाहिए। इस तरह से पैटर्न बनना चाहिए, जो पैटर्न अगर दिख रहा है। अब आता है ऐड कैसे किया है, यहां पर 3 ऐड किया है, देन यहां पर 4 ऐड किया है, तो यहां पर ऐड होना चाहिए कितना 5 और यहां ऐड होना चाहिए कितना 6, ताकि यहां से हमारा पूरा नंबर बन सके। अब चेक करते हैं कि पूरा नंबर बन रहा है कि नहीं बन रहा है, तो देखते हैं यहां नंबर, तो देखो 1 का 7 से मल्टीप्लाई करो 7 ही आएगा, 7 प्लस 6 13 बिल्कुल आ रहा है। फिर 13 का 6 से मल्टीप्लाई करो, 13 6 सेवेंटी एट, तो 13 6 सेवेंटी एट और 78 में अगर हम 5 ऐड करेंगे तो ऑब्वियस सी बात है 83 आएगा, तो यहां से 83 बिल्कुल आ रहा है। इसका मतलब पैटर्न क्या है, मल्टीप्लाई 7 प्लस 6। अब आप सोचो जो स्टूडेंट नए हैं या जो जानते भी हो, क्या आप 1 से 13 कर के, के लिए, सॉरी 1 से 13 के लिए क्या आप मल्टीप्लाई 7 प्लस 6 कभी सोच पाते डायरेक्ट ही, मतलब भिड़ते ही कभी हम ऐसा मल्टीप्लाई 7 प्लस 6 सोच पाते? नहीं, पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि हम सोचते हैं शायद कोई स्क्वायर हो रहा होगा बीच में, शायद कोई क्यूब हो सकता है, शायद मल्टीप्लाई होगा तो किसका होगा, यही रह जाता है। इसलिए मैं कहता हूं कि series जरूरी नहीं यहीं से करो, series बीच में से करो तो भी काम हो जाएगा। क्लियर? चलो अब देखते हैं फाइनल आंसर क्या आएगा। तो फाइनल आंसर के लिए मल्टीप्लाई देखो 7 6 5 4 3, तो यहां पर आएगा 3, देन ऐड कितना होगा तो 6 5 4 3 और 3 के बाद कितना आएगा 2 आएगा, ये 2 हो गया। अब इसका नंबर आंसर कितना है तो 3 से मल्टीप्लाई करो तो 3 नाइन जार ट्वेंटी सेवन टू, फिर 21 का 3 2, फिर यहां से 18 2 22 और 3 2 5 ये हो गया, और फिर इसमें ऐड करेंगे 2, तो इसका मतलब इस सवाल का फाइनल आंसर हो गया 5039, ये हो गया इसका फाइनल आंसर। डन, खत्म। तो ये था हमारा आज का series का पार्ट और series का ये था दूसरा पार्ट। अभी series का बहुत पार्ट आने वाला है, क्योंकि आपको जो सिखा रहा हूं मैं वो थोड़ा-थोड़ा धीरे-धीरे रोज सिखा रहा हूं, जिससे आप थोड़ा-थोड़ा रोज पढ़ो और जम के पढ़ो, मजे से पढ़ो और आपका टॉपिक क्लियर हो जाए। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं वापस हम कल इसी टाइम पर, रोजाना 9 बजे Reasoning की क्लास और रोजाना 8 बजे मैथ्स की क्लास। फिर मिलेंगे कल सेम टाइम पर, तब तक बाय बाय, जय हिंद।